Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज Ratio and Proportion का इंपॉर्टेंट टाइप करने वाले हैं। ऐसे क्वेश्चंस Competitive Exams में अक्सर आ जाते हैं। आप बड़े ध्यान से स्टेटमेंट पढ़िए। फोर ऑप्शंस हैं, आपको जो आंसर ठीक लगता है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इस वीडियो को देखिए, इसमें हम Competitive Exams में करने के लिए Shortcut trick कैसे यूज़ करेंगे वो भी करेंगे और बेसिक मेथड भी कवर करेंगे। सबसे पहले ध्यान से देखिए इसमें है क्या। इसमें थ्री फिफ्टी रुपीज़ को ए और बी दो लोगों में बांटना है और हमें ये दे रखा है टू Ratio फाइव, यानी कि ए और बी में ये पैसा बटेगा किस Ratio में, टू Ratio फाइव में। तो बताइए दोनों को कितना कितना मिलेगा। देखिए इसका मैं पहले तो शॉर्टकट बताता हूं। इसमें क्या है कि ए को कितना मिलेगा वो कैसे निकालते हैं, जिसको मैं लिख रहा हूं एज शेयर, मतलब ए का हिस्सा कितना है। वो निकालने का मेथड क्या होता है, ये रिस्पेक्टिवली वर्ड देख रहे हैं, इसका मतलब अगर ए पहले आ रहा है तो ए के पास दो हिस्से हैं। तो यहां क्या है कि ऊपर न्यूमरेटर में रखो ए के पास कितना हिस्सा पहुंचा, टोटल कितने हिस्से हैं, टोटल कितने हैं टू और फाइव, टोटल सेवन पार्ट्स हैं, सेवन नीचे। ये अभी ध्यान से देखिए, जितना हिस्सा ए का है टू वो ऊपर रखना है न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में क्या आएगा, टोटल कितना हिस्सा है टू प्लस फाइव सेवन, और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए टोटल अमाउंट थ्री फिफ्टी से। बस इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा जो ए का शेयर है वो कितना है, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, तो ए के पास हंड्रेड होगा। आप देखिए वैसे तो ए का शेयर निकल गया ना, यहां से मुझे सीधा ही पता चल गया कि सी ऑप्शन इसका आंसर है। लेकिन हम इस वीडियो को सिर्फ इसलिए नहीं कि ऑप्शन सेलेक्ट करने के लिए बना रहे हैं, प्रॉपर कंसेप्ट क्लैरिफाई करना है। जैसे ए का शेयर हंड्रेड आया तो एक बार बी का शेयर भी निकाल के देख लेना चाहिए कि बी का शेयर कितना आता है। देखिए बी के हिस्से पांच हिस्से आएंगे ना, फाइव आउट ऑफ सेवन, मल्टीप्लाई किससे करेंगे, थ्री फिफ्टी से। इसको काट दीजिए, फिफ्टी मल्टीप्लाई फाइव कितना आया, टू फिफ्टी। अब पता चला कि मेरे पास सी ऑप्शन इसका आंसर है। ए का शेयर भी ले लिया मैंने और बी का शेयर भी ले लिया। लेकिन ये तो हो गया कि अगर कॉम्पिटिटिव में आए तो इतना वैसे सजा के लिखने की भी जरूरत नहीं होती, माइंड में कर सकते हैं फटाफट। अच्छा two upon seven multiply three fifty, फटाफट कैलकुलेशन की हंड्रेड आया, टिक लगा दिया। चारों में देख लिया ए ही ऑप्शन है जिसमें सी ऑप्शन है जिसमें ए हंड्रेड आता है, तो ईजिली हो जाता है। लेकिन अब अगर बेसिक में पढ़ें, मान लो यही क्वेश्चन अब सिक्स सेवन्थ एट्थ के बच्चों को प्रॉपर कंसेप्ट से करना आ गया, स्कूल में लिखना कैसे है, तो उस तरीके से भी कर सकते हैं। उसमें कैसे आएगा, यहाँ पर हमें ये सपोज करना पड़ता है, let A's share be rupees two x. जब भी ratio गिवन होती है ना, जैसे टू ratio फाइव गिवन है, तो पहले नंबर वाला शेयर ए का है तो ए के पास टू एक्स जाएगा और बी के पास कितना शेयर जाएगा, और ratio के बाद फाइव आ रहा है ना, तो बी के पास फाइव एक्स। पहला काम ना ये होता है उसमें कि हम टू एक्स और फाइव एक्स जो शेयर गिवन है, जो ratio गिवन है, उसी हिसाब से टू एक्स और फाइव एक्स सपोज कर लें। और अब ए के पास टू एक्स है, बी के पास फाइव एक्स है, तो according to given condition total कितना है? अगर इन दोनों का टोटल मिला दें तो वो तो तीन सौ पचास रुपये दिया हुआ है ना, थ्री फिफ्टी। तो हम ये कंसेप्ट यूज करते हैं, two x plus five x seven x, तो seven x is equal to three fifty. यहां से एक्स निकाल लीजिए, थ्री फिफ्टी अपॉन सेवन, तो कुल मिला के मेरे पास x की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टी आ गई जी। ठीक है, ये अल्टरनेट वे है स्टेप बाय स्टेप करना हो तो। तो अब यहां से मेरे पास a का शेयर कितना आएगा, हम कहेंगे जी वो तो रुपीज टू एक्स था, ठीक है ना। तो अब सॉल्व करने का मेथड क्या है, x की जगह जो x की वैल्यू आई है भर दीजिए, तो a का शेयर कितना आया, हंड्रेड रुपीज। सेम वे में आप b का शेयर निकाल सकते हो। B का शेयर कितना है, क्या जी फाइव एक्स है, तो हम फाइव को फिफ्टी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और फाइव मल्टीप्लाई फिफ्टी टू फिफ्टी, तो बी का शेयर कितना आएगा, टू फिफ्टी। ये सेपरेट कर देते हैं, ऊपर ए का शेयर आया, नीचे बी का शेयर आया। आई होप कि आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझ आया होगा कि अगर इस तरह के क्वेश्चंस आ जाएं तो हमने कैसे अटेम्प्ट करने हैं। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.